के इसी शुक्र पर्वत पर हम पुनः एक बार दृष्टिकोण डालते हैं। एक बार पुनः हम चलते हैं इसी पर्वत की तरफ। देखिए, हमारे मूल रूप से हस्तरेखा में ये तीन रेखाएं होती हैं, ठीक है। इसको कहते हैं हार्ट लाइन, हृदय रेखा। और ये हो गई हमारी मस्तिष्क रेखा, और ये हो गई हमारी लाइफ लाइन यानी कि जीवन रेखा। अब कुछ लोगों का जो शुक्र पर्वत है इतना ज़्यादा उभरा हुआ होता है कि इसका झुकाव, इस शुक्र पर्वत का झुकाव इधर को होता है जीवन रेखा की तरफ। ऐसे लोग क्या करते हैं कि जीवन में सिर्फ और सिर्फ सुख साधन बनाते बनाते अपना समय बिताते रहते हैं और भोग की भावना उनके मन में सदा भरी रहती है। भोग का मतलब यही नहीं है कि स्त्री और पुरुष के योग संयोग को ही भोग कहते हैं। भोग का मतलब है कि इतनी गाड़ी और बना लें, इतने बंगले, इतनी जमीन जायदाद और बना लें, हमारी आने वाली संतानें सात पीढ़ियां खाती रहेंगी। इन सात पीढ़ियों के बारे में वो सोचता रहता है और सोचते सोचते ये पूरे जीवन वैभव के लिए पूरा प्रयासरत रहता है और खूब धन कमाने की चेष्टा में लगा रहता है। धन कमाना बुरा नहीं है, लेकिन धन के पीछे पागल हो जाना बुरा है। अब सारी उम्र ये इसी में लगा रहा। लेकिन बंधुओं, समय की ये जो दुपहिया है ये सदैव चलती रहती है और ये हमारे जीवन को धीरे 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 काटती रहती है, ये चक्र को काटती रहती है। तो यदि हम सारा जीवन धन, वैभव, सुख, समृद्धि के बारे में ही सोच सोच के चलते रहेंगे तो हमको इस मानव जीवन का मूल्य समझ में नहीं आएगा। कदाचित यहीं से अगर कोई संयोग या कोई ऐसा अवसर मिल जाता है इसी जीवन रेखा से, तो हम पहले शुक्र पर्वत से यानी भोग पर्वत से लेकर के अब देखिए शुक्र पर्वत से एक रेखा जा रही है यहाँ पर, ये जा रही बृहस्पति की तरफ। अब बृहस्पति की तरफ जाकर के यहां मिल गई और एक रेखा यहां से निकल के यहां मिल गई। अब क्या होता है, ऐसा व्यक्ति बचपन में खूब सुखी होकर के जवानी में, यौवन काल में खूब सारा धन कमा करके फिर।